सब्सक्राइबर। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं food and nutrition. Can you recall, क्या तुम याद कर सकते हो या तुम बता सकते हो? What do we need food, हमें फूड की ज़रूरत क्यों है? क्योंकि हमें एनर्जी चाहिए, इसलिए हमें फूड की ज़रूरत है। What is mean by diet, और डाइट क्या होता है? डाइट आपके खाने का और आपके डिशेस में क्या फूड्स इंक्लूड हैं उसको बोलते हैं diet. What is what are the reason for variation in a diet, और रीज़न मतलब क्या वजह है कि हमारी डाइट में वेरिएशन होना चाहिए, ताकि इसमें बहुत सारी वजह है कि हमारी डाइट में वेरिएशन होना चाहिए। लाइक हमें अलग-अलग टेस्ट मिल पाए, अलग-अलग फूड से अलग-अलग एनर्जी मिल पाए, इसलिए हम लोग वेरिएशन रखते हैं, क्योंकि हर फूड में हर टाइप का एनर्जी या तो न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट नहीं होता। फूड और न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिएंट्स का मतलब होता है पोषकता, और ये न्यूट्रिएंट्स आपको सिर्फ एक फूड से नहीं मिल सकता, इसके लिए आपको वैरायटी ऑफ फूड्स खाना पड़ेगा, क्योंकि न्यूट्रिएंट्स में इंक्लूड होते हैं क्या? विटामिन, कार्बोहाइड्रेट एंड मिनरल। और सिर्फ आपको एक चीज़ खाने से ये सारी चीज़ें नहीं मिल पाएंगी, इसलिए आपको अलग-अलग चीज़ें खानी पड़ती है, लाइक राइस, चपाती, सब्जी, फ्रूट, ड्राई फ्रूट। तो आपको अलग-अलग चीज़ों में ये अलग-अलग चीज़ें मिलती है। तो अब स्टार्ट करते हैं, क्योंकि आपको इतना तो समझ में आ ही गया है कि न्यूट्रिशन का मतलब क्या होता है और हमें ये सब क्यों चीज़ मालूम होना चाहिए। Some of the food item in our everyday meal are given below, जैसे कि कुछ हमारे फूड आइटम्स नीचे दिए गए हुए हैं जो हम सुबह अपने नाश्ते में खाते हैं। रीड their names, और उनके नाम हैं राइस, मूंग दाल, आमटी, चावली, उसवल, चपातीज, जवार भाकरी, कैबेज भाजी, पंपकिन रायता, कैरेट सलाद, ऑनियन पकौड़ा। मुझे पता है तुम लोगों के मुंह में पानी आ रहा है, लेकिन पानी को रखो साइड में और फोकस करो। Garlic chutney, lemon, pickle, yogurt, yogurt मतलब दही, and papad. Which of these dishes are served with large spoon और ladle and which one with small spoon. अब आपको पता है कि हर चीज़ के लिए अलग-अलग साइज़ का स्पून होता है। कुछ चीज़ें हमें लार्ज स्पून से सर्व की जाती है और कुछ चीज़ें लाइट स्पून से। लाइक चटनी आपको दाल वाले स्पून से निकाल कर नहीं देंगे, क्योंकि वो आपको थोड़ी खानी है, नहीं तो आपका मुंह हो जाएगा लाल। तो इसलिए हर साइज़ के लिए, जैसे कि आप चावल निकालने वाले स्पून से नमक निकाल कर नहीं डाल सकते, इसलिए हर चीज़ का स्पून साइज़ फिक्स होता है कि किससे हमें भाजी निकालनी है और किससे हमें चटनी निकालनी है और किससे हमें अचार निकालना है। Now we divided food item Into group those we are eaten in a large quantities, those which are eaten in a very small quantity. इसीलिए हमने हर चीज़ों को डिवाइड कर दिया है। कुछ चीज़ हम लार्ज क्वांटिटी में खाते हैं जैसे कि राइस, चपाती, है ना, और कुछ चीज़ स्मॉल क्वांटिटी में खाते हैं लाइक भाजी, उससे भी स्मॉल क्वांटिटी में खाते हैं, चटनी, उससे भी स्मॉल क्वांटिटी में खाते हैं, अचार। स्टेपल फूड चपाती, भाकरी और rice a part of every meal we have. जो चपाती, भाकरी, राइस होता है ये तो हर मील यानी हर टाइम कॉमन ही होता है, सुबह में भी खाते हो रात में, बट क्या चेंज होता है, हर टाइम आपके डिश में सब्जी चेंज होती है। कभी आप बैंगन की भाजी खाते हो तो कभी आप कोई भाजी खाते हो, अलग-अलग भाजी आप खाते हो। We eat more of this food than the others, और ये हम सबसे ज़्यादा खाते हैं जो कि बाकी चीज़ें हम खाते हैं। क्या चीज़? चावल, भाक-, भाकरी। Therefore wheat, jowar, rice said to be for our staple food, इसलिए ये हमारे स्टेबल फूड कहे जाते हैं। हाउएवर विद चपाती, भाकरी और rice we eat several item which make our meal tastier, और जैसे कि हम और चीज़ें उसके साथ खाते हैं ताकि हमें इस चपाती, राइस और भाकरी को ये टेस्टी बना दे। सिर्फ आपको मॉम ला के बोलेगी ये ले बेटा चावल खा, ये ले बेटा रोटी खा, तो आपका मुंह हो जाएगा यूं, कैसा आपका मुंह हो जाएगा ऐसा, ठीक है। तो आपको अगर खाना है टेस्टी से सी सब्जी तो फिर आपका मुंह होगा यूं, समझ रहे हो ना। तो इनको टेस्टी बनाने के लिए अलग-अलग फूड यूज़ किए जाते हैं। वैरायटी ऑफ फूड स्टफ। अब फूड स्टफ में क्या-क्या होते हैं? फूड स्टफ होता है जो आपके डेली के फूड होते हैं, आइटम्स, फूड स्टफ उसको बोलते हैं। Use to prepare the other item in our meal, और हमारी मील में हम अलग-अलग आइटम प्रिपेयर करते हैं। Some of these food stuff and their name are shown in the box page number 43। कुछ नीचे बॉक्स दिए हुए पेज नंबर 43 में, वहाँ पर मेंशन किए गए हैं। Which one you are familiar, और आप इसमें से कौन-कौन से जानते हो वो बताना है। If there are some which are not seen try to look at them, और जो आपने नहीं देखा है उसको गौर से देखना। Look at the food stuff in the box. सबसे पहले है चीकू, ये हमारा फ्रूट है। चिली, ये हमारे स्पाइसेस में आता है। जवार, ये हमारा फ्रूट है। रेडिश, ये आता है वेजिटेबल्स में। एग, ये आता है प्रोटीन डाइट में। क्लोव्स, ये आता है स्पाइसेस में, जिसको बोलते हैं लौंग। ग्राउंड नट्स, ये हमारे ड्राई फ्रूट्स में आते हैं। शीशम, इसको भी हम स्पाइसेस और ड्राई फ्रूट दोनों में यूज़ कर सकते हैं। बाजरा, ये भी हमारे फ्रूट ग्रेन में आता है। सनफ्लावर, ये हमारे ऑयल बनाने के लिए, जो हम ऑयल यूज़ करते हैं ना, सनफ्लावर से ही बनता है वो। बीटर गार्ड, ये वेजिटेबल। मिल्क, ये भी हमें प्रोटीन डाइट में आता है। रॉ मैंगो, ये पिकल्स के यूज़ में आता है। ब्लैक पेपर, ये भी स्पाइसेस के यूज़ में आता है। मैं बता दूँ ना, स्पाइसेस मसाले को बोलते हैं। कुकुम्बर, ये सैलड और भाजी के भी काम आता है।
टैमरिंड, ये भी पिकल्स बनाने के और चटनी बनाने के काम आती है। लेमन, लेमन आपके सैलड, चटनी, पिकल्स सब में काम आता है। चिकन, ये भी आपके टेस्टी और प्रोटीनिशियस फूड में आता है, यानी आपकी भाजी की प्लेट में ये मतलब जगह लेता है। Which one do we get flour, अब हमें कौन कौन से आटा किससे मिलता है? तो जाहिर सी बात है हमें वीट से और ग्रेन से, मतलब बाजरे से आटा मिलता है, यानी flour. From what do we get butter, ghee and yogurt. मैंने बताया ना कि बटर, घी और योगर्ट आपको किससे मिलता है? मिल्क से, ठीक है। From which one do we get oil, oil कहाँ से मिलता है? मैंने बताया ना सनफ्लावर से। Which of this do we get animal, और हमें एनिमल से क्या मिलता है? Milk. Which one give sweet, sour, bitter taste और स्पाइसेस, यो आएगा लेमन, टर्मरिंड यानी इमली, ये हमारा आ जाएगा। और raw mango. Which one do we eat raw, और कौन सी चीज़ हम उसमें कच्चा खा सकते हैं? तो हम रेडिश और कुकुम्बर, ये सारी चीज़ हम इसको रॉ भी खा सकते हैं। Which one do use small quantity, और स्मॉल क्वान्टिटी में हम स्पाइसेस यानी चिलीज, लेमन्स और पिकल्स यूज़ करते हैं। Which one are use in a large quantity, large quantity में हम राइस और भाखरी यूज़ करते हैं, यानी jowar and wheat flour. You have seen that wide wide variety there is our food stuff, we are different food stuff for different purpose. हमें डिफरेंट फूड स्टफ यानी डिफरेंट चीज़ें डिफरेंट चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं, डिफरेंट खाने पीने के लिए भी। We use milk to get butter, हम बटर ताकि हमें मिले इसलिए हम मिल्क यूज़ करते हैं। We get flour from jowar, jowar use कर सकते हैं ताकि हमें आटा मिले। Bajra to make bhakri, to add your taste we may lemon और टर्मरिन और रॉ मैंगोज, हम टेस्ट ऐड करने के लिए ये चीज़ें यूज़ करते हैं। When making sweet we are use either sugar और जैगरी, स्वीट बनाने के लिए शुगर और जैगरी यूज़ करते हैं। Which we get sugar cane, और हमें ये शुगर कैन से मिलता है। Just as there is a variety in the food stuff we are there are different people like and dislike, और सबके फूड मतलब जो लाइक और डिसलाइक होते हैं, किसी को चिकन पसंद होता है, किसी को नहीं पसंद होता है। वैसे चिकन सबको पसंद होता है जहाँ तक मैं जानता हूँ, बट बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको पसंद है, आपके घर में बाकी लोगों को नहीं पसंद है, बट बाकी लोगों को पसंद है, आपको नहीं पसंद है। We tend to eat item we like again and again, और हमें जो पसंद है हम उसको बार बार खाना चाहते हैं। वी ऑल्सो टेंड और उब जाते हैं, अगर कोई चीज़ हमें ना पसंद भी है ना फिर भी उसको बार बार खा के हम उब जाते हैं। Also avoid that we don't like, और जो हमको लाइक पसंद नहीं है वो तो हम खाएंगे ही नहीं, दोबारा एक बार खा लिया तो। However the most important thing to ensure that food related need of body are being met, और हमें सारे सबसे ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए कि फूड सबसे ज़्यादा रिलेटेड है कि हमारी बॉडी को जो भी ज़रूरतें हैं यानी एनर्जी है ना, वो हमें फूड से मिलती हैं, और वो किस किस फूड से मिलती है हमें हमें ध्यान ये रखना चाहिए। The food constituent that meet the different need of our body are present in our food stuff, और जो भी हमारे फूड को ज़रूरत है, नीड है, वो हमारे बॉडी में वो किन किन चीज़ों से मिलेगी फूड स्टफ में, उसकी क्वांटिटी अलग अलग है, मतलब वो वेरिंग करता है क्वांटिटीज़ कि किस क्वांटिटी में हमें किस चीज़ खाना है ताकि हमारी बॉडी को सपोर्ट, जैसे हमारी बॉडी को मिनरल चाहिए, विटामिन चाहिए, एनर्जी चाहिए, कार्बोहाइड्रेट चाहिए, तो ये सारी चीज़ें अलग अलग चीज़ों से मिलेंगी, यानी अलग अलग फूड से मिलेगी। Some of the constituent gives the body of energy we need. कुछ हमें कॉन्स्टिट्यूएंट जो है, कुछ चीज़ें जो है, कॉन्स्टिट्यूएंट मतलब चीज़ें हमें एनर्जी देती हैं जिसकी हमें ज़रूरत है, नीड मतलब ज़रूरत। We work play all day long, ताकि हम पूरा दिन खेल सकें। Also work like respiration and digestion of food goes inside in our body, ताकि हम रेस्पिरेशन और डाइजेशन भी कर सकें जो हमारी बॉडी में फूड जाता है उसके लिए। The body need energy for all in this work, और एनर्जी तो हर वर्क के लिए ज़रूरत है, यानी तुम ब्रीथ ले रहे हो ना उसके लिए भी तुमको एनर्जी कंपलसरी है, यानी उसकी ज़रूरत पड़ेगी। Some constituent help the body to grow, और कुछ चीज़ ज़रूरी है ताकि हमारी बॉडी ग्रो करे। They also help repair their wear and tear of body, और वो हमारी बॉडी को रिपेयर करने के लिए, यानी ऐसे साइकिल वाला रिपेयर नहीं, सपोज आपको कहीं चोट लग गई है तो उसको ठीक होना मतलब बोलते हैं बॉडी रिपेयर होना, तो उसके लिए भी आपको कुछ फूड जो खाएंगे उससे बॉडी जल्दी रिपेयर हो जाती है। Everyday work. Some of the constituent help in nourish our body, और कुछ अपनी बॉडी को नरिश करने के लिए, लाइक सिल्की बाल और एकदम शाइनी शाइनी गाल, इन सब चीज़ों के लिए भी कुछ चीज़ों की ज़रूरत है। They help to create store of substance, give the energy of our body, और ये सारी चीज़ें स्टोर होती हैं हमारी बॉडी में और हमारी बॉडी को एनर्जी देती हैं। Some food constituent are necessary for certain special reason, और कुछ जो फूड की चीज़ें हैं वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेसेसरी मतलब होता है बहुत ज़्यादा ज़रूरी, ज़रूरी वो हमारी बॉडी को स्पेशल रीज़न के लिए ज़रूरी है। For example some constituent make our bone strong, ताकि हमारी कुछ हम चीज़ें जो खाते हैं जिससे हमारी बोन स्ट्रांग होती है, लाइक मिल्क पीने से बोन स्ट्रांग होती है। Some constituent give the body ability to fight disease, और कुछ चीज़ों से जैसे विटामिन सी चीज़ें वाली खाने से, विटामिन सी जैसे खट्टे फ्रूट खाने से आपको डिजीज़ से लड़ती हैं, तो आपको डिजीज़ से फाइट करके डिजीज़ को भागा देगी और आप बीमार नहीं पड़ोगे। And all for the function of body to go smooth we need drink plenty of water, और हमारी बॉडी को स्मूथ फंक्शन के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम बहुत अच्छा, यानी प्लेंटी मतलब बहुत ज़्यादा वाटर का यूज़ करें, यानी हम पानी पिएँ। If our body to is to work properly it must remain healthy, और हमारी बॉडी का हर पार्ट अगर सही काम कर रहा है तो इसका मतलब हम हेल्दी हैं। हेल्दी का मतलब है कि आपका माइंड भी सही चलना चाहिए, उसको बोलते हैं कि properly work. So we must include all the food constitute in our diet, तो हम सारे फूड कॉन्स्टिट्यूएंट अपनी डाइट में लेंगे जिससे हमारी बॉडी हेल्दी रहे। We get all these constituent from the different stuff, और ये सारी चीज़ें हमें डिफरेंट वैरायटी ऑफ फूड से मिलती हैं, डिफरेंट चीज़ों से फूड से मिलती हैं इन अ डिफरेंट क्वांटिटी, और सबकी क्वांटिटी भी अलग होना चाहिए, यानी कुछ चीज़ कम खाना है, कुछ चीज़ ज़्यादा खाना है। मैंने आपको स्टार्टिंग में समझा दिया है। That's why we keep using different food stuff in our daily life, इसलिए हम अपने फूड को मतलब डेली फूड स्टफ को डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें अपनी मील में मेंशन करके रखते हैं, यानी शामिल करके रखते हैं। Such diet ensure proper nourishment of our body, और ये डाइट हमारी बॉडी को एक प्रॉपर नरिशमेंट यानी एक कंप्लीट एनर्जी और नरिशमेंट पहुंचाती है। नरिशमेंट मतलब होती है बॉडी को फुलफिल यानी पूरी ज़रूरत पहुंचाती है। Some people believe that costly food are more nourishing than expensive foods. सब कुछ लोग लगता है ना कि कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि जो कॉस्टली फूड है ना उन्हीं में सारी नरिशिंग होती है, यानी सारी एनर्जी वगैरह हमें उन्हीं से मिल जाती है, ताकि ना कि सस्ते फूड से। इनएक्सपेंसिव यानी सस्ता और कॉस्टली यानी महंगा। But that not well always true, but ये हमेशा ट्रू नहीं होता है। कभी कभी हम लोगों को ना सस्ती चीज़ खाने से भी वो एनर्जी मिल जाती है जो महंगी चीज़ें खाने से नहीं मिलती। सपोज़ अगर आप मूंगफली खाते हो ना, सेंग दाना, तो आपको वो बादाम जितनी एनर्जी दे सकता है, almond. All expensive food are not nourishing similarly, इसलिए सारे एक्सपेंसिव फूड आपको नरिशमेंट नहीं देते हैं। All cheaper food are not less nourishing, इसलिए सारे चीपर फूड भी कम नरिशिंग वाले नहीं होते हैं। लेस नरिशिंग यानी अच्छी सारे नरिशिंग मतलब सबसे ज़्यादा ध्यान रखो ना कि आपको बॉडी की ज़रूरत। Preserving in the food ingredient, अब हम फूड इंग्रेडिएंट को कैसे प्रिजर्व कर सकते हैं, ठीक है। While preparing food items some of the constituent help in the stuff can be get destroyed, we can take the following precaution to avoid that. हम प्रिपेयर करने के लिए फूड को कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट और कुछ फूड स्टफ जो है ख़राब हो जाते हैं, है ना, डिस्ट्रॉयड होने के लिए बचाते के लिए हम कुछ उसके लिए प्रिकॉशंस यूज़ तक करते हैं ताकि वो ख़राब ना हो। जैसे कि when cooking food add only as much as necessary, और कुकिंग जब फूड करते हैं तो हम उसमें उतना ही ऐड करते हैं चीज़ें जितनी हमको ज़रूरत है। ये नहीं कि बस दस किलो डाल दिया, पाँच किलो डाल दिया, जितनी हमें ज़रूरत होती है उतने। Use pressure cooker और cover the food with lid while cooking it, और हम प्रेशर कुकर यूज़ करते हैं ताकि हमें कम हीट देना पड़े और जल्दी से खाना बन जाए। तो इसमें हमने हीट यानी एनर्जी को बचा लिया, जो गैस का आपका खर्चा है वो कम लगेगा। Split pulses before using them, use while the sprout are still small, do not wait for them to grow long. और जो स्प्राउट्स हैं ना पल्सेस के, वो before using using them use while the sprout are still small, जब उसके स्प्राउट बिल्कुल स्मॉल हो ना तभी उसको यूज़ कर ले, ताकि तब तक ना यूज़ करें कि जब तक उसके स्प्राउट ग्रो होकर और लॉन्ग हो जाए, बड़े हो जाए। उससे क्या होगा, आपका जो पल्सेस है वो गलेगा नहीं और खड़ा खड़ा रहेगा और आपका अच्छे से फूड प्रिपेयर नहीं हो पाएगा। Use whole grain flour without sifting, जैसे कि होल ग्रेन फूड, जैसे कि आपका जो है ना फ्लोर अपना आटा वाटा पीस के लाया, उसको पूरा ऐसे पूरा पूरा चाल चाल के यूज़ करके आप उसमें बहुत सारी चीज़ें निकाल लेते हो, तो बस उतना ही चीज़ें निकालो जितनी आपको ज़रूरत है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें शिफ्ट मत करो, बहुत सारी चीज़ें इसमें से मत निकालो। Eat fruit like chikoo, figs, grapes, apple along with their skin, ठीक है। जैसे आपको फ्रूट खाना है लाइक चीकू, फिग्स, ये सब ना स्किन निकालने की ज़रूरत नहीं है, ये सब आप उसके ऊपर जो आपको उसका वो छिलका है ना उसके साथ खा सकते हो। Beside vegetable like carrot, radish, cucumber, beetroot should be eaten raw in the fruit salad. और ये सारी चीज़ें जो मैंने बोला Vegetables like carrot, radish, cucumber, ये सारी चीज़ें सलाद में आप रॉ यानी कच्चा विदाउट कुक किया भी इसको आप खा सकते हो। Whenever possible mix two or three food stuff in a dish. For example add onion and potato to usal, add drumstick to curries and some soaked dal while cooking vegetable. और आपको दो तीन चीज़ जैसे मिक्स कर देना चाहिए अपने खाने में, लाइक जैसे पोटैटो उसल में, ठीक है, ऑनियन और पोटैटो उसल में, और ड्रम स्टिक एंड कैरीज और some of the soak dal while cooking vegetables. जब जब आप वेजिटेबल्स कुक करते हो ना उस टाइम पे आपको मिक्स कर देना चाहिए। A tongue for tasting. As usual we had all gather in the garden in the evening. Monika tai salad, shall I shall I tell you something funny about our tongue? कि मैं अपने जो मोनिका ताई सेड कि मैं कुछ ऐसा तुमको फनी बताऊं अपने टंग के बारे में, ठीक है, बताऊंगा। As we draw closer to her she said, how we do make water sweet without sugar? Just try, chew and amla well and drink water right after that, the water taste is sweet. तो फिर वो बोलती उसके पास आता है वो और बता बता बताओ, हाँ, तो वो बोलती है कि सुनो तुम ना अपने जो वाटर है उसको स्वीट टेस्ट कैसे फील कर सकते हो पता है, तो विदाउट शुगर उसमें मिक्स हुआ। वो बोलते हैं कैसे, है ना, तो बोलती है तुम आंवले को लो, आंवला जो होता है ना वो बहुत खट्टा होता है, ठीक है, उसको लो और उसको अच्छे तरीके से च्यू करो, खूब ऐसे उसको चबा चबा के खाओ, है ना, और उसके बाद वाटर ड्रिंक करो तुरंत, है ना, तो उस बार आपको वाटर का जो टेस्ट है वो आपको कैसा लगेगा, शुगर यानी मीठा लगेगा। चाहिए तो आप ट्राई करके देख लेना। Really I never knew this said Mary. Mary बोलती सच्ची मैं तो नहीं जानती थी पहले। Then Balu said we learn last year through our tongue help the taste thing, but how does only one tongue tell us the different taste. तो वो बोलते हैं अरे मेरे को तो लास्ट ईयर ही मालूम पड़ा कि हमारी टंग से ही हमको टेस्ट मालूम पड़ता है, बट एक टंग से ही हमें इतना सारा टेस्ट कैसे मालूम पड़ता है। Subhash piped up so that you want to different tongue for every taste. तो तुम्हें क्या लगता है, सुभाष बोलता है कि तुम्हें हर टेस्ट के लिए अलग अलग टंग होनी चाहिए थी या तुम्हें अलग अलग टंग चाहिए। That made everyone laugh. तो सब हंसने लगते हैं। मोनिका ताई said Balu we have only two eyes and how many colour do we see with them. कि हमारे पास आंखें तो सिर्फ दे, दो हैं, लेकिन हम कलर कितने सारे देख लेते हैं उससे, तो इसका मतलब हर कलर के लिए भी अलग अलग आंखें होना चाहिए था। So one tongue can also tell many taste. तो इसलिए सिर्फ एक टेस्ट जो टंग है, एक ज़बान भी, वो बहुत सारे टेस्ट आपको बता सकती है। Observe this, wash your hand and your tongue and stand in the front of mirror, stick our tongue and look it carefully. आप टंग के सामने खड़े होकर अपने हैंड को वॉश करके अपनी टंग को केयरफुली देखो। You will see tiny peak on the tongue. आपको छोटे छोटे पीक यानी डॉट दिखेंगे आपके टंग पे। They are called taste bud और इनको टेस्ट बड कहे जाते हैं। These taste buds tell us the different taste और ये टेस्ट बड्स हमको डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट बताते हैं। नो द डिफरेंट, अब हम इसके डिफरेंट जानते हैं। Let us see how tongue tell us different taste. अब हम जानेंगे कि टंग हमें डिफरेंट कैसे बताती है। Collect the following thing: sugar candy और जैगरी, साल्ट, टर्मरिक और लेमन, फेनुग्रीक यानी मेथी और पीसेस और आंवला। ये सारी चीज़ें आप लेकर रख लो। Taste each of these thing. After taste each one, rinse your mouth with water, wait for 2 minute and then taste the next. Copy the following table in your notebook. और अपने इस टेबल के इसमें लिखो। आपको क्या करना है, ये सारी चीज़ें लेना है जो ऊपर मेंशन की गई है, दी हुई है, और उसके बाद एक एक चीज़ को खाना है, फिर उसके बाद उसका टेस्ट लिखना है, फिर आपको मुंह से कुल्ली करना है, सर अपने मुंह को वॉश करना है, और फिर से दूसरी चीज़ खाना है, फिर उसका टेस्ट लिखना है। सबसे पहले आपको शुगर और जैगरी खाना है, तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये स्वीट है, आपको स्वीट लिखना है। फिर उसके बाद अपने मुंह को वॉश करना है, माउथ को, फिर सॉल्ट टेस्ट करना है, तो आपको मालूम पड़ेगा ये सॉल्टी है। फिर टर्मरिक और लेमन टेस्ट करना है, तो फिर आपको मालूम पड़ेगा अरे ये तो सॉर है यानी खट्टा है। फिर फेनुग्रीक और मेथी ये सीड करोगे तो आपको मालूम पड़ेगा ये तो कड़वा है यानी बिटर है। फिर आप पीस ऑफ आंवला इसको ट्राई करोगे तो ये भी आपको सॉर यानी खट्टा मालूम पड़ेगा। तो आपका ये तैयार होगा, पहले स्वीट, फिर सॉल्टी, फिर सॉर, फिर बिटर एंड फिर सॉर। ये सारी चीज़ें lemon, tamarind, bitter gourd and amla. Play a game. 4 5 you can play this game together. 4-5 लोग मिलकर ये गेम खेल सकते हो। One person is it each one of the other tell its name on food stuff. ठीक है, for example raw mango, green chilli chutney, rock salt, Bundi laddu, कारी बूंदी, चीकू मेडिसिन एटसेट्रा। मतलब एक जन को सबको किसी को देखना है और क्या करना है, one person is it each one of them other tell it the name of food. एक पर्सन कोई जो है वो चीज़ें दिखाएगा और दूसरे को उसको फूड बताना है कि क्या चीज़ें हैं ये। इस पाँच छः जन जमा करो और सारी चीज़ें लेना है और एक एक जन को टेस्ट करके बाकी लोगों को बताना है। ऐसे हर लोग अपनी अपने टर्न चेंज करो और चीज़ों को बताते हो कि वो क्या सारी चीज़ें हैं, और इसी तरह आपका गेम फिनिश हो जाएगा। जब सबकी टर्न कंप्लीट हो जाएगी, जैसे कि मीमिंग एट एट चिली, किसी ने चिली खाया, किसी ने कुछ खाया, सब अलग अलग, जो चिली खाएगा उसकी तो वाट लग जाएगी।